हेलो फ्रेंज स्वागत आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है विकास थ्रीवन टैक आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि आप अपने मोबाइल फॉन से अपने यूट्यूब चैनल पर लाइफ स्ट्रीमिंग को कैसे नेबल कर सकते हैं तो ल सब्सक्राइबर कंप्लेट होने चाहिए जब यह दोनों कंडिशन आपके चैनल पर फुल्फिल हो जाती हैं तो उसके बाद यूट्यूब की तरफ से आपके चैनल पर लाइफ स्ट्रीमिंग के ओप्शन को इनेबल कर दिया जाता है अगर वह ओप्शन नहीं होता तो उसे कैसे करना है यही मैं इस वीडियो में आपको सिखाने वाला हूँ तब वीडियो को पूरा लास तक जरूर देखना वीडियो को शुरू करने से पहले अगर मेरे चैनल पर न्यू है तो इसे प्लीज सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बैल को भी ओन कर लें ताकि तो फ्रेंड्स हम आ चुके हैं अपने मोबाइल के स्क्रीन के उपर इसमें आपको सबसे पहले यूट्यूब अप्लिकेशन के अंदर जाना है उसके बाद आपको यहां पर यह वीडियो का ओप्शन दिखाई दे रहा होगा इसके उपर आपको क्लिक करना है और आप देख सकते हैं यहां पर रिकोर्ड और गो लाइव का एक उप्शन आ रहा है तो गो लाइव वाले उप्शन पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ हैसी स्क्रीन ओपन हो जाती है यूर चैनल डज नोट मीट आवर अपडेट इलेजिबिल्टी रिक्वाइरमेंट्स फोर मोबाइल लाइव स्क्रीमिंग यू कैन स्टिल स्क्रीम विद यूर वैबकेम और ब्रोड कास्टिंग सॉप्वेर तो यह आ आप तो इसके लिए हमें क्या करना है हमें इस प्रोब्लम को सॉल्व करने के लिए और यहां पर हेलप options पर जाना है उसके बाद हमारे सामने ये सारह options open हो जाएंगे उसके बाद हमें यहां पर send feedback पर क्लिक करना है उसके बाद हमें यहां पर type करना है यहां पर हम type करेंगे dear sir I have completed 1000 subscribers on my youtube channel but still my live streaming option is not enabled I have completed 1000 subscribers on my youtube channel but still my live streaming option is not enabled so please kindly solve this issue as soon as possible यहां पर लिखेंगे thanking you और नीचे अपने channel का नाम लिख देंगे ठीक हैं यहां पर सामने नाम लिख देंगे और नीचे आपको अपने channel का लिंक यहां पर पेस्ट कर देना है जो आपके channel कर सकते हैं साथ में नी तो सिर्फ आप इतना लिखके भी बेश सकते हैं उसके बाद आपको यहां पर send feedback पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो उनके पास mail चला जाएगा YouTube टीम के पास थिर्वो आपके इस channel को अपनी तरफ से review करेंगे और कुछ दिनों के बाद आपके channel पर live streaming के option को enable कर दिया जाएगा इस तरीके से आप अपने YouTube चैनल पर अपने mobile phone से live streaming के option को enable कर सकते हैं तो उम्मीद करता हूं आपको यह वीडियो अच्छे से समझ में आ गई होगी वीडियो अगर अच्छी लगी होते से प्लीज एक लाइक जरूर करें और ज्यादा ज्यादा शेयर करें थैंक यू